मैं आपसे बात कर रहा है तो विड़ा कि जब जब हम बात करते हैं First Indian Budget अगर मैं बात करूँ First Indian Budget तो यह किस ने प्रेजेंट किया James Wilson ने on Fev 18, 1869 जब First Indian Budget को प्रेजेंट करने को लिए करके गोस्तन आएगा तो नाम किसका लोग है James Wilson का और डेट क्या रहेगी हमारी Fev 18, 1869 लेकिन अगर Budget की Introduce करने की बात आएगी तो किस ने Introduce किया East India Company ने और Budget के Introduction का डेट क्या था 7th April 1860 अगला जो Examination के लिए बहुत ज़्यादा Important Question रहेगा कि First Budget of Independent India इंडिपेंडेंट इंडिया बहुत सारी निउस प्रब्लिस होते है निउस में बहुत सारी खबर आती है उससे जुड़ी होते है तो इंडिया में जो Budget प्रजेंट करता है वो कौन होता है Finance Minister होता है इनका कहना है First Budget of Independent India यानि कि Independent होने के बाद जो इंडिया का पहला बज़र प्रजेंट किया वो किसने प्रजेंट किया Presented by the Finance Minister Mr. R.K. Stan Mukanchetti on November 26, 1947 आप सभी जानते हम 1947 में देश आजाद हुआ और उसका जो First Budget प्रजेंट किया था ये Question exam के लिए बहुत बहुत important रहेगा तो Mr. R.K. Stan Mukanchetti Date क्या रहेगी November 26, 1947 तो Examination के लिए अगेन ये Point अपने आप में काफी important है हालांकि मैं आप से बोल के चल रहा हूँ कि ये सारे के सारे Point जो मैंने आपके लिए फ्रेम कर रखें ये Point वाइस objective question के लिए बहुत जादा important है और दूसरा अगर हम बात करेंगे Who is known as father of Indian budget तो बेटा very very important हम इस question को बोल के चलेंगे स्ट्रेट वे question पूछा जा सकता है कि किसको बोला जाता है father of Indian budget तो PC महलानोबस is known as father of Indian budget तो काफी important question रहेगा examination के लिए अगले मुद्दे पर चलता हूँ बेटा तिल 1995 budget was only printed in English language 9055 तक की बात करें इंडिया जो हमारा आजाद हुआ देश जो हमारा आजाद हुआ 1947 में और 1955 तक हम अपने budget को इंगलिस में ही प्रिंट करते रहें लेकिन 9555 में हम जागे कि अब तो हम आजाद हो चुके हैं और अब से नहीं 9047 से हम कही न कहीं आजाद हो चुके हैं तो हम अपना budget कहीं न कहीं इंगलिस में भी प्रिंट करेंगे और इसके साथ साथ फिर हम हिंदी में भी प्रिंट करेंगे तो however from 1955 to 56 budget started getting printed in both languages that means Hindi and English यानि budget फिर हिंदी में भी प्रिंट होने लगा और इंगलिस में भी यह कब से 9555 and 56 सर आप एक बात बता दो यह 9555 और 56 दोनों क्यों लिख दिया आपने मैंने आपसे क्या वोला बिटा जब जब हमारा budget प्रिजेंट होता है तो financial year के लिए प्रिजेंट होता है financial year यह 1st April से start होता है और 31st March को खतम होता है अभी थोड़ी ज़र पहले हम बात कर रहे थे जब हम budget की starting की बात कर रहे थे 1st April to 31st March तो अगर मैंने यहाँ पर बोला है अगर मैंने यहाँ पर बोला है कि हमारा budget 1955 से लेकर के 56 अगर मैंने वर्ड बोला है तो इसका मतलब 1st April 1955 से लेकर के 31st March 1956 वाला यह इन फाइनस लिए 55 56 का जो budget जो प्रिंट हुआ वो किस में प्रिंट हुआ दोनों लेंग्वेज में हिंदी लेंग्वेज और इंग्लिश लेंग्वेज इससे पहले के budget हमारे कहीं न कहीं इंग्लिश लेंग्वेज में प्रिंट होते रहे थे आगे इनोंने बोला in British era बजट यूज तू प्रिंट इड़ फाइप इम इनका कहना है बजट को जैनरली सामको पांच बज़े प्रिंट किया जाता था इस प्रेक्टिस वाज डिसकॉंटियूड ये प्रेक्टिस क्या हुई रुख गई डिसकॉंटियू हो गई in the year 2001 बहुत टाइम लगा हमको इस को डिसकॉंटियू करने में बाई प्रेजेंटिंग दा बजट एट 11 एम और 2001 से बदलाब आया एक बड़ा बदलाब आया चोटा मोटा नहीं और हमने क्या बोला कि जो बजट सामको पांच मुझे प्रेजेंट हुआ करता था अब हम उसको सुबह 11 मुझे प्रेजेंट करन ये भी एक एक एक्जामरिसन में क्योंको बन सकता है और आफ्टर था 2001 की बात करें तो ये प्रेटिस हमादी क्या हो गई डिसकॉंटिनीड हो गई और बजट को हम सुबह 11 बजए प्रेजेंट करने लगे डाट मिस 11 एम बजट प्रेजेंट किये जाने लगा एक और बदला आप कि में बात करूँगा अंटिल 2017 2017 तक बजट यूज तू प्रेजेंट अन्द लास्ट वर्किंग दे अब दा फैब बजए दिविजली फैब के लास्ट वर्किंग दे में प्रेजेंट हुआ करता था तिल 2017 बट नाव इज प्रेजेंट अन दा फैब लेकिन अब ये फैब के लास्ट वर्किंग दे की बजए कब प्रेजेंट होता है तो अगर एक्जामरेशन कोस्टन बने के प्रेजेंट टाइम पर जो बजट हमारा प्रेजेंट होता है वो फिर्स्ट वर्किंग दे या लास्ट वर्किंग दे तो आप क्या बोलोगे first working day और till 2017 की अगर बात की जाए तो आप क्या बोलोगे budget present हुआ करता था budget used to present it जब जब हम बात करेंगे budget used to present it on the last working day of the slab यह कब तक रहा 2017 तक आगे मैं अगले मुद्धे की बात करूँगा और बहुत ही interesting aspect है कही न कही जब भी कोई government बनती है उसके finance minister बनते हैं और finance minister को अगर को finance minister 5 साल तक सरकार में बने रहता है तो उसको 5 बार budget present करने का chance मिल जाता है बड़ कुछ finance minister ऐसे रहे जोने budget present करने का कभी chance नहीं मिला मतलब अगर वो finance minister रहे भी होंगे तो less than one year रहे होंगे यही एक reason रहा तो Mr. Casey नियोगी एन एचन बहगुना दो finance minister थे वर only the two finance minister who did not present any Indian budget और जिन्होंने कोई भी Indian budget present नहीं किया और अगर हम budgets की बात करें तो record budget present करने का यानि कि जो budget present करने का record किसके बास बना हुआ है मोरार जी देशाई कितने budget present किये 10 budgets present किये बात समझ पार हो बेटा सबसे जादा budget किसने present किये स्री मोरार जी देशाई ने present किये और अगर हम बात करेंगे ऐसे कौन से तो finance minister थे जोनोंने कभी कोई budget present नहीं किया तो केसी नियोगी and H.N. बहुग ना आगे मैं आपसे बात करने वाला हूँ railway budget के बारे में कुछ fact यहाँ पर railway budget को भी लेके चलेंगे तो railway budget was presented separately from 1924 1924 से अंगरे जो के time से railway budget जो Indian union budget था उससे separately present होता था बट आफटर 92 यर 92 यर के बाद एक बदलाव आया और 2017 से railway budget को merge कर दिया गया Indian union budget में तो railway budget Indian union budget में कब से merge हुआ यह year हमारे ले matter करती है 2017 से और railway budget कब से separately present करता था 1924 से और कितने यर तक railway budget को separately कितने यर तक railway budget को separately present किया गया तो आप क्या बोलोगे 92 यर तो यह सारे मुद्धे जो हमने बात किये वो कहीं न कहीं एक budget overview के तोर पर यहां पर बात किये अभी हमने budget क्या था थोड़ा सा basic aspect डिसक्स किया था इस budget से related different component पर भी हम बात करेंगे बट इस overview से भी examination में हमारे लिए काफी सारे questions पूछे जा सकते हैं उन सारे questions को एक एक करके analyze करने का हमने यहां पर प्रियास किया है बात क्लियर अब मैं अगले मुद्धों की बात करूँगा की terms की बात करूँगा कि budget से related कौन कौन से हमारे key terms रहेंगे हलो फ्रेंड्स कैसे हो CS प्रिटी सिंग CS classes में एक बार फिर से आपका हारदिका विरंदन और आज हम जिस मुद्धे पर बात करने वाले हैं आज हम जिस topic पर बात करने वाले हैं वो है हमारा Indian Union Budget और Indian Union Budget के मुद्धे पर जब हम बात करेंगे तो इससे पहले सबसे पहले यानि कि हमें ये जानने की जरुवत है कि ये budget होता क्या है क्या जरुवत होती है हमें budget बनाने की ना बनाएं तो कोई problem होगा क्या और फिर उसी से connected हम एक topic पर से लेंगे overview of Indian Union Budget तो सबसे पहले हम बात करते हैं बजट क्या होगा मैं आप से बात कर रहा हूं अगर कहीं गूमने जाना है तो पेरेंट से पैसे लेने पड़ते हैं या नहीं लेने पड़ते हैं बच्चे कहरे हाँ सर अभी तो लेने पड़ते हैं CS बनने के बाद देखा जाएगा तो जब भी हम घूमने जा रहे होते हैं तो कहीं न कहीं अपने mind में एक aspect लेके चलते हैं कि कितना खर्चा हमारा हो सकता है कितना expenses हमारा हो सकता है उतने ही पैसे demand किया जाएं या ऐसे मांग ले तो 2-4 करोड रुपे बच्चे करें नहीं सर इतना बड़ा amount कैसे मिलेगा हम तो कुछ छोटे से quantum में जितना required amount होता है उसमें थोड़ा सा margin एड़ करके demand कर लेते हैं तो कहीं न कहीं आपके mind में एक aspect चल रहा है कि अगर मैं बाहर जा रहा हूं मुझे expense करना है family की requirements पर, बच्चों की requirements पर, उनकी education पर यह किसी भी type के खर्चे के लिए कितने fund की requirement हो सकती है वो prior basis पर ही पहले एक budget बना लिया जाता है जब एक family का budget बन सकता है जब एक घुमने वाले बच्चे का जो सिर्फ घुमने जा रहा है वो अपना budget बना सकता है और तो और आप जब भी market से कोई सामान लेने के लिए निकलते हो तो भी mind में एक budget लेके निकलते हो कि मुझे कितना expense करना और उसके लिए आप घर से fund ले करके चलते हो तो budget society के हर एक segment में available है तो क्या हमारी government के budgets नहीं बनने चाहिए governments के पास भी तो बहुत सारा fund आता है और government बहुत सारा fund expense कर रहा होता है तो government को भी time time पर fund की जरूत पड़ती है पैसे की जरूत पड़ती है और उस पैसे की requirement को उन्हें पहले से prior basis पर estimate कर लेना चाहिए कि कितना fund हमारे पास आने वाला है और कितना fund हम expense करने वाले है या दूसरे सब्दों में कहें कि हमारी जो expense की requirements को देखते हुए हमको कितने fund की requirement रहेगी इन सारी बातों को इन सारे aspect को गर हम prior basis पर identify कर रहे होते हैं तो कहीं न कहीं we are talking about या we are thinking about the budget aspect तो इन सारे budget aspect इन सारे budget related terms पर हम बात करेंगे लेकिन सबसे पहले हम Indian Union Budget के कुछ overview के तौर पर बात कर लेते हैं और कहीं न कहीं ये identify करते हैं कि ये Indian Union Budget का origin कब से हुआ कैसे हुआ और इससे connected कुछ objective questions आपके exam में आपके CS Executive Entrance Test के exam में पूछे जा सकते हैं तो ये हमारे लिए जरूरी हो जाता है और मैंने आपके लिए आपके स्लेबस को आपके content को कुछ इसी तरीके से आपके लिए प्रेजेंट कर रहेगा हर एक पॉइंट आपके लिए का objective को असन रहेगा अगर हम फस्ट पॉइंट की बात करें तो यहां मैं ऐसे plan की बात करूँगा तो ऐसे plan में हम क्या estimate कर लगा रहे होते हैं क्या estimation हमारा चल रहा होता है क्या हमारा mindset चल रहा होता है तो हमने बात की budget is a plan of how to spend an amount how to spend an amount यान की budget भी एक अपने आप में plan है और planning छोटी छोटी बातों की हो सकती है लेकिन यहां पर planning किस बात की चल रही है कि amount को कैसे spend किया जाएगा how to spend an amount of money over a particular period of time budget का भी एक time होता है हम कभी lifetime budget नहीं बना लेते अपनी lifetime में जितनी भी swapping होने वाली सबका budget नहीं बना लेते government भी 50-50 साल का budget एक बार में नहीं बना लेती उनको भी एक specified time के लिए budget बनाना होता है अगर हम घूमने जा रहे हैं तो सिर्फ उस particular time के लिए budget बनाएंगे अगर हम अपना family budget बना रहे हैं तो हो सकता है particular year या particular month के लिए budget बनाएंगे अगर government budget बना रहे हैं तो हो सकता है वो एक complete year के लिए ही budget बनाएंगे या बजट में करना है क्या है plans बनाने किस बात के लिए plans बनाने और ये expenditure के लिए plan बनाने और ये expenditure का जो plan बनेगा वो कब बनेगा एक particular period of time के लिए बनेगा मैंने आपसे बात करी कि हम government के budget के बारे में बात कर रहे हैं और इसी को क्या बोला जाता है Indian union budget तो तो the Indian union budget is also known as annual financial statement examination का एक single marks में question आ सकता है कि Indian union budget is known as annual financial statement, monthly financial statement, monthly P&L account या हम कह सकते annual profit and loss account चार option अगर उन्होंने दे दिये तो आप क्या टिक करोगे Indian union budget is known as annual financial statement सरी आगे क्या लिख दिया है आपने article 112 of constitution of India COI बेटा CY या फुल फॉर्म रहेगा constitution of India article 112 of constitution of India में annual financial statement को define किया गया है इसके बारे में बताए गया है तो मैंने आपर reference दिया है सिर्फ प्रिसान होने वाली बात नहीं है तो दो point हमने निकाले कि sir budget क्या है एक plan है और sir ये plan किस reference में हो सकता है कि sir expenses के reference में हो सकता है कि हमने कैसे amount expense करनी है एक particular point of time पर और आगे मैंने बात करी Indian union budget को ही किस नाम से जाना जाता है annual financial statement के नाम से जाना जाता है अगले point पर आता हूँ sir ये statement क्या होता है हमने time time पर 11th class से different different type के statement या accounts बनाते रहे है statement की बात करें तो कुछ fact को present जिस document के थुरू किया जाता that is known as statement और Indian union budget भी एक statement है क्योंकि इसके थुरू भी कुछ नो कुछ fact प्रेजेंट हो रहे है और कही न कहीं हम बात करें तो वो fact किस reference में होते है expense के reference में तो Indian union budget is a statement of estimated receipt sir क्या क्या होता है इसमें estimated receipt होगा और दूसरा expenditure in respect of every financial year याद करो भी मैंने आपसे क्या कहा था जब जब हम budget की बात करते हैं तो हमारे mind में क्या चल रहा होता है कितना expense करना है और वो पैसा कहां से आएगा मैंने आपसे कहा तो आप घूमने जा रहे हो तो आपको अपने खर्चों का estimation करना पड़ता है expenses का estimation करना पड़ता है और उसके according लिए सोचना पड़ता है कि हम parents से कितने पैसे लें तो सेम बें यहाँ पर आगे हैंनों ने explain किया Indian Union Budget is a Statement और इस statement में क्या available होता है estimated received कितना हमको receive होने वाला है और इस expenditure यानि हम कितना estimated expense करने वाले हैं और कितना estimated हमको amount मिलने वाला है in respect of every financial year और मैं जैसा कि मैंने आपसे बोला था कि जब जब हम budget की बात करते हैं तो किसी एक particular time period के लिए budget होता है most of the time पर है जो budget बनता है अगर हम Indian Union Budget के बारे में बात करते हैं तो यह 1st April से लेकर गए 31st March के time period के लिए बनता है और इस time period को एक unique नाम दिया जाता है एक special नाम दिया जाता that is known as financial year मैंने आपसे क्या बात किया बेटा मैं budget के बारे में आपसे बात कर रहा हूँ इसके एक एक पहलू पर आपसे बात कर रहा हूँ और अब तक हमने पहले point में जो कुछ मुद्धे कुछ example लिए तो second और third point भी हमको उनी example से connected message दे रहे हैं कि सर यह Indian Union Budget बनेगा यह statement के form में बनेगा और इसमें estimated receipt होंगे estimated expenditure होंगे और साथ ही साथ में यह financial year के लिए बनेगा जो financial year most of the time पर 1st April to 31st March होता है अगला और most most important question यह exam में आ सकता है कि budget पहली बार कब introduce किया गया जब budget के introduce करने की बात की बात की जाए तो that means यह उस date की बात की जाए तो यह 7th April 1860 बेटा मैं 1960 नहीं बोल रहा हूँ मैं क्या बोल रहा हूँ 1860 by the East India Company तो दो question यहां से बन सकते हैं कि बस budget किसने पहले present किया तो option में क्या आ सकता है बेटा East India Company budget पहली बार कब introduce हुआ तो option में क्या आ साएगा बेटा 7th April 1860 मैंने क्या बात किया बेटा budget की बात करें तो budget का introduction का हुआ 7th April 1860 में और यह किसके through introduction हुआ East India Company ने इंडिया में पहली बार budget लगाया आप सभी जानते होंगे कि अंग्रेजों के time में East India Company ने इंडिया पर काफी time तक सासन किया और उसी दोरान यह concept यहाँ पर introduce किया गया हालां कि यह कुछ facts है जह तक हम को मिल पा रहे हैं और examination हैं हम इनको ही present करेंगे लेकिन मैं आप से कुछ background में बात करता हूँ क्या इससे पहले इंडिया में किसी ने सासन नहीं किया होगा क्या क्या इंडिया में इससे पहले कोई राजा नहीं था क्या resource नहीं थे क्या उनका estimation नहीं होता होगा होता होगा और hundred percent होता होगा पहले भी budget बनते होंगे बट पहले budgets के अगर हम बात करें that particular point of time पर कि जो facts थे होगा हमारे पास present नहीं है और अभी हमारे पास current facts जो present है जिने budget का नाम दिया गया वो सारे facts के अगर हम बात करेंगे उससे पहले हो सकता है किसी hindi नाम में उनको पकारा जाता हो हो सकता है किसी different नाम से उनको जाना जाता हो लेकिन aspect तो वही रहते होंगे ना लेकिन जो budget नाम से जो present किया गया fact जो present किया गये उसकी जो date अगर हमको mention करने को आएगी तो हम पीछे history पर नहीं जाएगे हम challenge नहीं करेंगे नो ले इसको हमको जो content provide किया गया उसके accordingly आंसर देंगे जब आप CS बन जाओ जब आप अच्छे professional बन जाओ तो इन सारे मुद्दों पर question mark उठाने की कही न कहीं आपके पास वबर आ जाएगी लेकिन अभी तो हमारा जो पहला object है वो CS बनना है तो अभी हम fact को challenge नहीं करेंगे अगर हम budget की बात करेंगे तो budget was first introduced on 7th April 1816 by the East India Company और इसके बाद अगर हम बात करेंगे the first Indian budget first Indian budget presented by the James Wilson अगर person का नाम पूछा जाएगा तो क्या बोलोगे first Indian budget किसने present किया James Wilson ने और वो कब present किया था February 18 1869 मैं आपसे बात कर रहा है तो विटा कि जब जब हम बात करते हैं first Indian budget अगर मैं बात करूँ first Indian budget तो यह किसने present किया James Wilson ने on February 18, 1869 जब फरस्ट Indian budget को present करने को लिए करके उसका आएगा तो नाम किसका लोगे James Wilson का और date क्या रहेगी हमारी February 18, 1869 लेकिन अगर budget की introduce करने की बात आएगी budget की introduction का date क्या था 7th April 1860 अगला जो examination के लिए बहुत ज़्यादा important question रहेगा कि first budget of independent India word यूज कर रहा हूँ मिटा में independent India was presented by the finance minister आप सभी जानते होगे India में each and every year budget सहसन आता है बहुत सारी news प्रब्लिस होते हैं नियूज में बहुत सारी खबरे आती हैं उससे जुड़ी हुए तो इंडिया में जो budget प्रेजेंट करता है वो कौन होता है finance minister होता है तो इनका कहना है first budget of independent India यानि कि independent होने के बाद जो इंडिया का पहला budget प्रेजेंट किया वो किसने प्रेजेंट किया और उसका जो first budget प्रेजेंट किया था ये question exam के लिए बहुत बहुत important रहेगा तो Mr. R.K. सान मुखन चेटी date क्या रहेगी November 26, 1947 तो examination के लिए again ये point अपने आप में काफी important है हालांकि मैं आप से बोल के चल रहा हूँ कि ये सारे के सारे point जो मैंने आपके लिए frame कर रख है ये point wise objective question के लिए बहुत ज़्यादा important है और दूसरा अगर हम बात करेंगे who is known as father of Indian budget तो बेटा very very important हम इस question को बोल के चलेंगे straight way question पूछा जा सकता है कि किसको बोला जाता है father of Indian budget तो PC Melanobis is known as father of Indian budget तो काफी important question रहेगा examination के लिए अगले मुद्दे पर चलता हूँ बेटा till 1995 budget was only printed in English budget was only printed in English language 1955 तक की बात करें इंडिया जो हमारा आजाद हुआ देश जो हमारा आजाद हुआ 1947 में और 1955 तक हम अपने budget को इंगलिस में ही print करते रहें लेकिन 1955 में हम जागे कि अब तो हम आजाद हो चुके हैं और अब से नहीं 1947 से हम कई न कई आजाद हो चुके हैं तो हम अपना budget कई न कई इंगलिस में भी प्रिंट करेंगे और इसके साथ साथ फिर हम हिंदी में भी प्रिंट करेंगे तो हावेवर फिर हिंदी में भी प्रिंट होने लगा और इंगलिस में भी यह कब से 90, 55 और 56 सर आप एक बात बता दो यह 90, 55 और 56 दोनों क्यों लिख दी हैं आपने मैंने आप से क्या बोला बिटा जब-जब हमारा बजट प्रिंट होता है तो फाइनस लियर के लिए प्रिंट होता है फाइनस लियर अे फरस्त अपरेल से स्टार्ट होता है और 31 मार्च को खतम होता है अभी थोड़ी दोट धर पहले जब आपक कर रहे थे जब हम budget की starting की बात कर रहे थे 1st April to 31st March तो अगर मैंने यहाँ पर बोला है अगर मैंने यहाँ पर बोला है कि हमारा budget 1955 से लेकर के 56 अगर मैंने word बोला है तो इसका मतलब 1st April 1955 से लेकर के 31st March 1956 वाला यानि financial year 55-56 का जो budget जो print हुआ वो किस में print हुआ दोनों language में Hindi language और English language इसे पहले के budget हमारे कही न कहीं English language में print होते रहे थे आगर इनोंने बोला in British era मतलब British जब हम कही न कहीं हमारा देस आजाद नहीं था इंडिपेंडेंसी नहीं थी उस दौरान हम बात कर रहे है British era की बात कर रहे है जनरली साम को 5 बजे प्रेजेंट किया जाता था इस प्रेक्टिस वोज डिसकोंटिन्यूड ये प्रेक्टिस क्या हुई रुक गई डिसकोंटिन्यू हो गई इन ये 2001 बहुत टाइम लगा हमको इस प्रेक्टिस को डिसकोंटिन्यू करने में by presenting the budget at 11 एम तो budget सामको पाच बजे present हुआ करता था अब हम उसको सुभे 11 बजे present करने लगे बास समझ पारे हो तो British era की बात करें तो budget सामको present हुआ करता था यह भी एक examination को कोशन बन सकता है और after the 2001 2001 की बात करें तो यह practice हमारी क्या हो गई discontinued हो गई और budget को हम सुभे 11 बजे present करने लगे डाट मिस 11 एम budget present किये जाने लगा एक और मदला आपकी में बात करूंगा अंटिल 2017 2017 तक budget used to presented on the last working day of the FAB budget usually FAB के last working day में present हुआ करता था till 2017 but now it is presented on the first now it is presented on the first working day of the FAB लेकिन अब ये FAB के last working day की बजाए कब present होता है FAB के first working day में present होता है तो अगर examination question बने कि present time पर जो budget हमारा present होता है वो first working day या last working day तो आप क्या बोलोगे first working day और till 2017 की अगर बात की जाए तो आप क्या बोलोगे budget present हुआ करता था budget used to presented जब जब हम बात करेंगे budget used to presented on the last working day of the FAB ये कब तक रहा? 2017 तक आगे मैं अगले मुद्धे की बात करूँगा और बहुत ही interesting aspect है कहीं न कहीं जब भी कोई government बनती है उसके finance minister बनते हैं और finance minister को और को finance minister पांस साल तक सरकार में बने रहता है तो उसको पांच बार budget present करने का chance मिल जाता है बड कुछ finance minister ऐसे रहे जोने budget present करने का कभी chance नहीं मिला मतलब अगर वो finance minister रहे भी होंगे तो less than one year रहे होंगे यही एक reason रहा तो मिस्टर केसी नियोगी एन एचन बहगुना दो finance minister थे वर only the two finance minister who did not present any Indian budget और जिनों ने कोई भी Indian budget present नहीं किया और अगर हम budgets की बात करें तो record budget present करने का यहनि कि जो budget present करने का record किसके बास बना हुआ है मोरार जी देशाई कितने budget present किये 10 budgets present किये बात समझ पार है बेटा सबसे जादा budget किसने present किये स्री मोरार जी देशाई ने present किया और अगर हम बात करेंगे ऐसे कौन से तो finance minister से जोनों ने कभी कोई budget present नहीं किया तो केसी नियोगी and H.N. बहुग ना आगे मैं आपसे बात करने वाला हूँ railway budget के बारे में कुछ fact यहाँ पर railway budget को भी लेके चलेंगे तो railway budget was presented separately from 1924 1924 से अंगलेजों के time से railway budget जो Indian union budget था उससे separately present होता था बट आफटर 92 यर 92 यर के बाद एक बदलाव आया और 2017 से railway budget को merge कर दिया गया Indian union budget में तो railway budget Indian union budget में कब से merge हुआ यह year हमारे लिए matter करती है 2017 से और railway budget कब से separately present करता था 1924 से और कितने year तक railway budget को separately कितने year तक railway budget को separately present किया गया तो आप क्या बोलोगे 92 यर तो यह सारे मुद्धे जो हमने बात किये वो कहीं न कहीं एक budget overview के तोर पर यहां पर बात किये अभी हमने budget क्या था थोड़ा सा basic aspect discuss किया था इस budget से related different different component पर भी हम बात करेंगे बट इस overview से भी examination में हमारे लिए काफी सारे questions पूछे जा सकते हैं उन सारे questions को एक एक करके analyze करने का हमने यहां पर प्रयास किया है अब मैं अगले मुद्धों की बात करूँगा की terms की बात करूँगा कि budget से related कौन कौन से हमारे key terms रहेंगे करूँगा